हेलो व्यूअर्स, मैं सोफी रहमान आप सभी को shaftech यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग जो वीडियो देखेंगे वो है इलेक्शन के वक्त फॉर्म 17C हम लोग कैसे फिलअप करेंगे। ये 17C जो फॉर्म हम लोग फिलअप करेंगे वो करेंगे विधानसभा वोट के लिए, यानी कि विधानसभा इलेक्शन के लिए। तो चलिए देख लेते हैं कैसे हम लोग ये फॉर्म 17C को फिलअप करेंगे। जितने भी सारे पेपर्स हम लोग इलेक्शन के वक्त फिलअप करते हैं उनमें से एक बहुत ही ज़रूरी फॉर्म है ये फॉर्म 17C। इसे फिलअप कैसे करते हैं ये बताने से पहले आप लोगों को एक बात याद दिला दूँ, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो सब्सक्राइब बटन में क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद जो बेल आएगा उस बेल को क्लिक कीजिए ताकि इस चैनल पे अपलोड किया गया नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये एनेक्सचर 11 जिसका दो पार्ट होता है, part 1 account of voters record और पार्ट 2 जो कि काउंटिंग के वक्त लगता है। हम लोगों को यानी कि जो PRO यानी कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर होंगे वो सिर्फ पार्ट 1 ही फिलअप करेंगे। तो सबसे पहले election to the house of the people, legislative assembly of the state और यूनियन टेरिटरी। ये विधानसभा वोट है इसलिए हम लोग legislative assembly of the state को रखेंगे, बाकी जो ऑप्शन है उसे हम लोग काट देंगे। तो यहाँ पर हम लोग जो दो ऑप्शन है उसे हम लोग काट देते हैं, बाकी रहा legislative assembly of the state. अब फ्रॉम डैश कॉन्स्टिट्यूंसी यानी कि कौन सा विधानसभा क्षेत्र या निर्वाचन क्षेत्र है उस क्षेत्र का नाम यहाँ पर देना पड़ेगा। मान लेते हैं ये 285 सिउड़ी है, तो यहाँ पर हम लोग डाल दें 285 जो विधानसभा का नंबर है और उसका नाम। उसके बाद है number and name of the polling station, यानी कि पोलिंग स्टेशन का नाम और नंबर। तो यहाँ पर हम लोग उस पोलिंग स्टेशन का पहले नंबर डाल देते हैं और उसके बाद पोलिंग स्टेशन का नाम हम लोग डाल देंगे। तो यहाँ पर हम लोग डाल दें 61 Kusmasol primary school room number 1। अगर एक ही रूम हो तो रूम नंबर 1 लिखने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन काफ़ी जगह पे एक ही साथ यानी कि एक ही बिल्डिंग पे दो पोलिंग स्टेशन रहता है, उस वक्त रूम 1 और रूम 2 या अगर दो से ज़्यादा 3 रहे तो रूम 3 लिखना पड़ता है। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही रूम है इसलिए रूम 1 लिखा गया है आप लोगों को दिखाने के लिए, नहीं तो रूम 1 लिखने का ज़रूरत नहीं है। अगर एक से ज़्यादा पोलिंग स्टेशन हो तो ही ये लिखना पड़ता है। उसके बाद आता है identification number of voting machine use in the polling station, यानी कि पोलिंग के लिए जितने भी सारे उपकरण यूज किया जाता है यानी कि कंट्रोल यूनिट, बैलेट यूनिट और VVPAT का जो नंबर है वो यहाँ पर डालना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग कंट्रोल यूनिट का नंबर यहाँ पर डाल देते हैं, उसके बाद बैलेट यूनिट जो दिया गया है उसका नंबर डालते हैं, उसके बाद जो VVPAT दिया गया है VVPAT का नंबर यहाँ पर डाल देते हैं।
अब नीचे आते हैं एक नंबर पे total number elector assign of the polling station, यानी कि पोलिंग स्टेशन पे कितने वोटर दिए गए हैं। आप लोग को जो मार्क कॉपी दिया जाएगा, मार्क कॉपी पे लिखा होगा टोटल कितना वोटर आप लोग को दिया गया है, वही वोटर का नंबर यहाँ पर देना पड़ेगा। मान लेते इस पोलिंग स्टेशन पे 779 वोटर्स है, तो यहाँ पर वो नंबर हम लोग डाल देते हैं। यहाँ पर कोई EDC नहीं होगा, लोकसभा वोट पे EDC होता है लेकिन इस पे कोई EDC नहीं होता है। जितने भी कर्मचारी होते हैं वोटिंग के लिए उन सभी को पोस्टल बैलेट दिया जाता है, इसलिए कोई EDC नहीं होता है। तो यहाँ पर सिर्फ जितने भी वोटर असाइन किए गए हैं उसे यहाँ पर लिख दीजिए। 2 नंबर पे total number of voter as entered in the register of voter form 17A, यानी कि फॉर्म 17A में टोटल कितना वोटर रजिस्टर है, यानी कि लास्ट जो सीरियल नंबर है वो यहाँ पर डाला जाएगा। तो चलिए मान लेते हैं 691 वोटर है जो 17A register पे रजिस्टर किया गया है, तो 691 यहाँ पर लिख दिया गया है। Number 3, number of voter deciding not to record vote on the rule 49O, यानी कि 49O के तहत कोई वोटर अगर 17A पे रजिस्टर होने के बाद बोले नहीं मैं वोट देना नहीं चाहता हूँ, ऐसा अगर कोई वोटर हो तो उसको यहाँ पर डालना पड़ेगा। मान लेते एक वोटर ने ऐसा किया है कि 17A पे रजिस्टर होने के बाद उन्होंने वोट देने से इनकार कर दिया है, वैसा वोटर को यहाँ पर हम लोग लिख दिए, वैसा वोटर एक था इसलिए एक लिख दिए। 4 number, number of voter not allowed to vote under rule 49M। 49 rule के तहत कोई वोटर अगर वोटिंग रूल को वायोलेट करता है तो पीठासीन अधिकारी उसे वोट देने से बाधा दे सकते हैं। ऐसा कोई अगर वोटर हो तो उसका नंबर यहाँ पर लिखिए, अगर नहीं है तो नील लिखिए। मान लेते वैसा एक वोटर था तो यहाँ पर हमने एक डाल दिया। 5 number, test voter recorded under rule 49MA record to be deducted. Test vote अभी तक एक भी बूथ में ये टेस्ट वोट नहीं किया गया है और टेस्ट वोट होता नहीं है, फिर भी हम लोग यहाँ पर एग्जाम्पल के तहत यहाँ पर मान लेते हैं 2 टेस्ट वोट दिया गया था, तो यहाँ पर हम लोग total number of test vote लिखेंगे और यहाँ पर हम लोग डालेंगे serial number of elector in form 17A, यानी कि फॉर्म 17A में रजिस्टर किया गया जो टेस्ट वोट है वही सीरियल नंबर को यहाँ पर हम डालेंगे। तो यहाँ पर हम लोग डाल देते हैं, मान लेते हैं 2 टेस्ट वोट डाला गया था जिसका 17A पे सीरियल नंबर है 258 एंड 308। अब नीचे ये टेस्ट वोट का हम लोग को डिटेल डालना पड़ेगा। 2 टेस्ट वोट दिया गया था, ये 2 टेस्ट वोट किसको किसको डाला गया था, मान लेते हैं जो पहला जो टेस्ट वोट था वो 2 नंबर सीरियल पे जो कैंडिडेट था उसको डाला गया है और दूसरा जो वोट डाला गया है वो है 5 नंबर जो कैंडिडेट था सीरियल नंबर पे उन्हें डाला गया है। तो हम लोग यहाँ पर दो जो टेस्ट वोट थे वो टेस्ट वोट का डिटेल हम लोग डाल दिए हैं। अब नीचे चलते हैं। नीचे आप 6 नंबर पर आप देख सकते हैं total number of voters recorded as per voting machine, यानी कि वोटिंग मशीन पे कितने वोट डाला गया है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग 17A पे रजिस्टर किए हैं 691 यानी कि 691 वोट। इसमें से एक वोटर ने बोला है कि नहीं, मैं वोट देना नहीं चाहता हूँ। एक वोटर को प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने रोक दिया है। तो टोटल जो वोटर होगा, टोटल वोट मशीन पे होगा 691 माइनस 1 और यहाँ पर -1 यानी कि 689। तो नीचे चलते हैं तो 6 नंबर पे हम लोग लिख देंगे 689। अगर हम लोग वोटिंग मशीन पे देखें तो वोटिंग मशीन पे टोटल जो वोट होगा वो 689 ही दिखाएगा। अब नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अब 7 number, whether the number of vote as shown against item 6 tallies with the total number of vote as shown against item 2 minus number of voters deciding not to be recorded votes as against item number 3 minus number of voters as against item 4 I 2 minus 3 minus 4 और any discrepancy noticed। यानी कि यहाँ पर आप पहले देख चुके हैं जो नंबर 2 पे जो टोटल वोट 78 रजिस्टर पे है उससे हम लोग माइनस के नंबर 3 और नंबर 4, उसके बाद जो रिजल्ट आया यानी कि यहाँ पर है 689। ये 689 हम लोग का जो कंट्रोल यूनिट का टोटल वोट है उससे मिलता है नहीं। अगर सब कुछ ठीक रहा तो वो मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे येस टैलीज। तो यहाँ पर हम लोग लिख दिए येस टैलीज। अब 8 number, number of voter to whom tender ballot paper और इशूड अंडर रूल 49P। अगर कोई टेंडर बैलेट पेपर इशू होता है तो उसका नंबर यहाँ पर लिखिए। अगर कोई टेंडर पेपर इशू नहीं होता तो यहाँ पर नहीं लिखिए। Number 9, number of tender ballot papers. यहाँ पर टेंडर बैलेट पेपर्स का डिटेल्स डालना पड़ेगा। यहाँ पर कितने बैलेट पेपर आपको दिया गया है, कितने आपने इशू किया है और कितने आप रिटर्न कर रहे हैं, उसका डिटेल यहाँ डालना पड़ेगा। तो सबसे पहले रिसीव फॉर यूज, कितने बैलेट पेपर आपको दिया गया है और उसका सीरियल नंबर कितने से शुरू होकर कितने तक, तो यहाँ पर हम लोग डाल देते हैं। हम लोग को 20 बैलेट पेपर इशू किया गया था जिसका सीरियल नंबर है 009506 से लेके 069525। इशू टू इलेक्टर, कितने बैलेट पेपर इशू किया गया है, अगर कोई बैलेट पेपर इशू किया है उसका नंबर लिखिए और कितने से कितने तक बैलेट पेपर इशू किया गया है उसका नंबर यहाँ पर डाल दीजिए। अगर कोई बैलेट पेपर इशू नहीं किया गया है तो यहाँ पर नील डालिए। Not use and return, और जितने यूज हुए हैं उसके बाद बाकी जितना बच गया है उसे हम लोग को रिटर्न करना पड़ता है, तो उसका डिटेल यहाँ पर डाल दीजिए। यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो कोई बैलेट पेपर यूज नहीं किया गया है, इसलिए जितने भी बैलेट पेपर दिया गया था पूरे के पूरे रिटर्न होगा। तो उसका डिटेल हम लोग नीचे डाल देते हैं। हम लोग को 20 बैलेट पेपर दिया गया था और 20 के 20 ही हम लोग रिटर्न कर रहे हैं। जो ऊपर का फॉर्म और 2 सीरियल नंबर था वही यहाँ पर रहेगा। अब 10 number account of paper seal, यानी कि जितने पेपर सील आपको दिया गया है उसका डिटेल यहाँ पर डालना पड़ेगा। Paper seal supplied for use, कितने पेपर सील आपको सप्लाई किया गया था यानी कि आपको दिया गया था, यहाँ पर हम लोग डाल देते हैं। हम लोग को 2 पेपर सील दिया गया था। उसके बाद सीरियल नंबर फ्रॉम टू कितने से कितने तक वो भी हम लोग डाल देते हैं। 3488110665 से लेकर 3488110666 तक हम लोग को दिया गया था। उसके बाद पेपर सील यूज, कितने पेपर सील हमने यूज़ किया है उसका डिटेल यहाँ पर डालेंगे। हम लोग एक ही पेपर सील यूज़ किए हैं। उसके बाद उसका सीरियल नंबर यहाँ पर डालना पड़ेगा, तो यहाँ पर हम लोग डाल देते हैं उसका सीरियल नंबर। यहाँ पर 2 में कुछ नहीं होगा क्योंकि सिर्फ हम लोग एक ही पेपर सील यूज़ कर रहे हैं। Unused paper seal return to returning officer, कितने पेपर सील हम लोग रिटर्न कर रहे हैं उसका डिटेल यहाँ पर डालना पड़ेगा। यहाँ पर हम लोग एक पेपर सील यूज़ किए हैं तो दूसरा जो पेपर सील होगा वो हम लोग को रिटर्न देना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं हम लोग एक पेपर सील रिटर्न कर रहे हैं, तो यहाँ पर एक लिख दिया। अब यहाँ पर डालते हैं सीरियल नंबर, कितने सीरियल नंबर का पेपर सील हम लोग रिटर्न किए वो यहाँ पर डाल देते हैं। यहाँ पर डाल दिया। और नंबर 4 नंबर पर डैमेज पेपर सील, कोई पेपर सील डैमेज नहीं हुआ इसलिए यहाँ पर हम लोग नील लिख देंगे। अगर कोई पेपर सील डैमेज होता है तो कितने पेपर सील डैमेज हुए और उसका सीरियल नंबर यहाँ पर डालना पड़ेगा। अब साइड पे एक ही साथ रहेगा सिग्नेचर ऑफ पोलिंग एजेंट। पूरा फॉर्म फिलअप हो जाने के बाद सिग्नेचर ऑफ पोलिंग एजेंट यानी कि आपके बूथ में जितने पोलिंग एजेंट एंड प्रेजेंट रहेंगे उन लोगों का सिग्नेचर इस फॉर्म पे जरूरत पड़ेगा। जितने भी पोलिंग एजेंट उन लोगों को सिग्नेचर के लिए ये फॉर्म दीजिए और उन लोग यहाँ पर सिग्नेचर कर देंगे। तो यहाँ पर एक के बाद जितने भी सारे पोलिंग एजेंट होंगे वो सिग्नेचर कर देंगे। उसके बाद नीचे चलते अब यहाँ पर डालना पड़ेगा वोटिंग का जो डेट है वो वोटिंग डेट यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद प्लेस, जिस बिल्डिंग पे आप है उसी बिल्डिंग का आप नाम लिख दीजिए। उसके बाद signature of the presiding officer, जो पीठासीन अधिकारी होंगे वो यहाँ पर साइन करेंगे, उन्होंने साइन कर दिया। उसके बाद नीचे लिखना पड़ा polling station number, polling station का जो नंबर होगा वो यहाँ पर डाल दीजिए। और एक काम करना है वो है जो डिस्टिंग्विश मार्क है यानी कि जो सील है वो सील यहाँ पर देना पड़ेगा। आशा करता हूँ इस वीडियो के जरिए आप लोग समझ गए होंगे कैसे ये 17C form को फिलअप करना है। और आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। और इतने देर तक मेरे साथ रहने के लिए thank you.